जय हिंद बच्चों, तो हम आपके लिए एक और स्कॉलरशिप लेकर आए हैं जिसका नाम है pratibha samman yojna 2024। ये योजना 2023 में भी आई थी, 2022 में भी आई थी, इसी प्रकार 2024 में भी आई है। तो इस योजना के बारे में हम आपको थोड़ी जानकारी देंगे, कैसे आपको इसका फॉर्म अप्लाई करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट इसमें आपके लगने वाले हैं, कौन-कौन से बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसकी एलिजिबिलिटी रहेगी और इसमें कितना स्कॉलरशिप आपको मिलेगा, कैसे मिलेगा, पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले हैं। साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पर जो है सभी बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट को हो आप लोग जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देखिए तीन, तीन प्रकार की स्कॉलरशिप है। एक है आप लोग सीधे एग्जाम दे के क्लियर कर देंगे तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी, या फिर आपका प्रोजेक्ट वगैरह वाला कर है तो आप प्रोजेक्ट करके भी स्कॉलरशिप पा सकते हैं। तीसरा आप लोगों का है यहाँ पर, तीसरा जो है ये एक है नेशनल रिसर्च कंपटीशन, यानी कि आप प्रतियोगिता वाला है, शोध प्रतियोगिता। और तीसरी आप लोगों की है पेंटिंग, यानी, यानी कि कला। अगर आपकी कला अच्छी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखो कला के लिए है, शोध के लिए है और साथ में आप एग्जाम दे के स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग तीन तरीके से जो है स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हैं, जिसके बारे में सबसे पहले जानकारी ले लेते हैं। इसके बाद जो है हम आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं कैसे आपको क्या करना रहेगा। तो यहाँ पर इनका जो नोटिफिकेशन है उस पर हम ले चलते हैं, आपको पूरा नोटिफिकेशन समझाते हैं कि इसमें क्या जानकारी आपको दी गई है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो बच्चे हैं वो 3 से 12 तक के जो है सभी बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, कक्षा 3 से लेकर 12 तक के सभी विद्यार्थी जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो pratibha samman yojna है उसमें रचनात्मक कौशल, ललित कलाओं का विकास करना, मेधावी छात्रों को pratibha samman yojna के अंतर्गत चयन कर योग्य उम्मीदवारों को जिला स्तरीय एवं राज्य स्तरीय अलंकरण एवं 3 वर्ष की छात्रवृत्ति प्रदान किया जाना है। ये देखो, ये गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप है, ये कोई प्राइवेट स्कॉलरशिप नहीं है, तो इसमें आपको 100% लाभ मिलने वाला है। तो यहाँ पर ये जो है गवर्नमेंट की तरफ से स्कॉलरशिप पहले ये जो है मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू की गई थी, लेकिन उसको भंग कर दिया गया। इसके बाद जो है ये जो है राष्ट्रीय यानी कि राष्ट्रीय लेवल यानी कि नेशनल लेवल पर शुरू की गई। अब यहाँ पर देखो, नेशनल लेवल पर पहले मध्य प्रदेश में ही थी, लेकिन उसको भंग करके इन्होंने इसको राष्ट्रीय यानी कि नेशनल लेवल पर बना दिया है। अब यहाँ पर देखो क्या क्या उसमें है, तो यहाँ पर 3 परीक्षाएं थी। एक तो आप एग्जाम देके स्कॉलरशिप पा सकते हैं, दूसरा आप प्रोजेक्ट का, तीसरा आप लोग पेंटिंग के थ्रू। अगर आपकी पेंटिंग अच्छी है तो आप पेंटिंग में कर सकते हैं, अगर आप कोई प्रोजेक्ट बनाने में आपको रुचि है तो आप वहाँ पर प्रोजेक्ट बना के दिखा सकते हैं, तो वहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है, या फिर आप एग्जाम दे के जो है स्कॉलरशिप पा सकते हैं।
यहाँ पर देखो PSY राष्ट्रीय लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप आपके प्रश्न होंगे। वैकल्पिक प्रश्नों की कितनी होगी, 100 संख्या होगी, 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। सही उत्तर चयन करने वाले छात्रों का चयन मेरिट के आधार पर होगा, यानी कि आप जितने क्वेश्चन सही करेंगे उसी के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। चयनित उम्मीद-, चयनित उम्मीदवारों की जारी मिश्र जारी सूची के आधार पर जिला एवं राज्य स्तरीय अलंकरण प्रदान किया जाएगा। यानी कि देखो दो स्तर पर इसमें मेरिट लिस्ट बनेगी, एक तो आपकी बनेगी जिला लेवल यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल की, इसके बाद आपकी बनेगी राज्य स्तरीय यानी कि स्टेट लेवल की। मेधावी छात्रों के परीक्षा परिणाम ऑनलाइन सूची के माध्यम से जारी किए जाएंगे, यानी कि आपकी जो रिजल्ट है वो ऑनलाइन जारी किया जाएगा। उसके साथ में आप लोगों के लिए अपडेट है कि आप लोग जो है टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप को जरूर Join कर लीजिएगा, जिससे PSY national की एग्जाम की कोई भी जो अपडेट आती है तो हम आपको वहां पर तुरंत पहुंचा सकें। अगर आप डाउनलोड किए हैं, टेलीग्राम चलाते हैं, WhatsApp तो सभी चलाते होंगे, तो आप उसे जरूर Join कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे Join कर लीजिएगा। साथ में टेली साथ में यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको PSY की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं और जो आपका एग्जाम की तैयारी है वो आपको यहाँ पर करवाई जाएगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर इसके बाद देखो आवेदन कैसे करना है। आवेदन तो हम आपको पूरा प्रोसेस बताएं कैसे आपको आवेदन करना है। इसमें देखो आप लोगों को यहाँ पर जो है इस स्कॉलरशिप में आवेदन करने के आपको दो सौ रुपीज़ फीस पे करनी होगी। क्या करनी है, दो सौ रुपीज़ आपको फीस पे करनी होगी। ये आप लोग ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखिए, यहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस बताया कैसे आपको अप्लाई करना है। अगर ऑफलाइन करना चाहते हैं तो आप अपने प्राचार्य यानी कि प्रधानाचार्य से संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने साफ साफ कह दिया कि आपको इसके लिए दो सौ रुपये जो है प्रति उम्मीदवार जो है आवेदन करना होगा। अब इसके बाद इसमें कुछ है नहीं। इसके बाद देखो जानकारी इस प्रकार है, तो यहाँ पर ग्रुप ए वगैरह वो तो हम आपको बाद में बता देंगे। इसके बाद यहाँ पर इनका जो सिलेबस वगैरह है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो राष्ट्रीय एवं राज्य स्तर के सामान्य national and state level general knowledge question आपसे 25 पूछे जाएंगे। गणित एवं तर्क से यानी कि मैथमेटिक्स और आर्गूमेंट के आपसे 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अंग्रेजी एवं हिंदी के 25 क्वेश्चन, विज्ञान एवं खेल के आपसे 25 क्वेश्चन, टोटल आपसे 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये आप लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ पर आपके एग्जाम में 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, इसमें बेनिफिट क्या मिलेगा उसको हम आपको थोड़ा समझा देते हैं। इसके बाद हम आपको फॉर्म अप्लाई पर ले चलते हैं, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है। In the state level student award ceremony, the first student will be honoured with a meritorious state decoration. All the participating student will be invited the ceremony and honoured with a citation as well as memento of talent honor of the all participants. Fine arts will be developed the student, it will be proven helpful in the general knowledge, handicraft and intellectual development of the student. Student will be develop ability to conduct research, generate data through application. The citation to the selected student will be important. The participant certified the government will be feel morally positive pride.
तो यहाँ पर जो है इसके बारे में आपको बेनिफिट, इसमें ये बेनिफिट है कि आपको यहाँ पर जो तीन साल की स्कॉलरशिप दी जाएगी। इसका जो इनका उद्देश्य है वो उद्देश्य है कि जो होशियार बच्चे यानी कि जो मेधावी बच्चे हैं उन तक ये पहुँच पहुँच सके। और जिसका रिजल्ट भी आपको हम बता देंगे, इसका रिजल्ट आपको 15 मार्च 2025 को घोषित हो जाएगा, यानी कि इन्होंने डेट भी दे दी है, अभी से इन्होंने डेट दे दी है। अब यहाँ पर देखो और कुछ जानकारी जो है वो आपको जुटाते हैं, अगर कुछ इसमें जानकारी दी गई है तो वो भी हम आपको बता देंगे। अगर आप देखो सेलेक्ट हो जाते हैं, जब आपको वहाँ पर बुलाया जाएगा तो आपको खाना आना, जो रहने का खर्चा, ट्रैवल अलाउंस सब आपको वहाँ पर दिया जाएगा सर, उनकी यानी कि सरकार गवर्नमेंट की तरफ से आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। यहीं पर उन्होंने कुछ जानकारी दी थी कि ट्रैवल अलाउंस वगैरह की जानकारी यहीं पर इन्होंने दी हुई थी, तो यहाँ पर मैंने पढ़ा था। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे अभी दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर हम लोग चलते हैं फॉर्म अप्लाई पर, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है। पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हमने आपको बता दिया है कि आप लोग जो है थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ओबीसी, एसटी, एसटी कैटेगरी से कोई इसका लेना देना नहीं है और साथ में इसका प्रीवियस ईयर के परसेंटेज से भी कोई लेना देना नहीं है। अब देखो फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है वो देखते हैं, प्रोसेस क्या रहेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, गूगल पर जाना है, सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करना है Hindustan Knowledge. आपको सर्च करना है, क्या सर्च करना है, Hindustan Knowledge आपको सिंपली यहाँ पर टाइप कर देना है, Hindustan Knowledge आप सर्च कर देंगे। तो जैसे ही Hindustan Knowledge आप सर्च करेंगे, तो जैसे आप Hindustan Knowledge सर्च करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार पेज आ जाएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसके होम पेज पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो आप लोगों को pratibha samman yojna PSY दिख जाएगी। pratibha samman yojna, अगर आप लोग यूपी बोर्ड से, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड बोर्ड से हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अतुल महेश्वरी में भी अप्लाई कर सकते हैं। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली आपको इस लिंक पर क्लिक कर देना है प्रतिभा सम्मान पर। जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार का पेज जो है ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सारी जानकारी दी गई है। यहाँ पर आएंगे तो आपको pratibha samman yojna 2024 form apply link यहाँ पर आपको दिख जाएगी। तो आपको अप्लाई लिंक पर बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही अप्लाई लिंक पर बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है PSY का ऑफिशियल पेज खुल जाएगा, जहाँ से आपको फॉर्म अप्लाई करना रहेगा। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पर आप देखो क्लास थ्री से लेकर फोर्थ तक है, pre junior, group A, group B, group C, group D और ग्रुप ई यहाँ पर इन्होंने बांटा हुआ है। तो यहाँ से आप लोग इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको अधिक जानकारी यानी कि पढ़ना है तो आप यहाँ से क्लिक करके अपनी जो है इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहाँ से ले सकते हैं। अब हम चलते हैं, देखो यहाँ पर हम करने वाले हैं अप्लाई इसमें PSY national prelims examination में। अगर आपकी, अगर आप रिसर्च कंपटीशन में करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई लिंक पर क्लिक करेंगे। अगर आप PSY पेंटिंग कंपटीशन में करना चाहते हैं तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अगर आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए तो यहाँ से आप लोग क्लिक here के बटन पर क्लिक करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। जैसे हम प्रीलिम्स में करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ी देर आपको वेट करना है, आपका जो है फॉर्म खुल के आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, कैंडिडेट का यहाँ पर आपको नाम लिखना है। जो भी आपका नाम है वो लिख देंगे। इसके बाद यहाँ सर आपको डीएबी, अपनी डीओबी यानी कि डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। क्या लिखनी है? डीओबी यानी कि डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लास लिखनी है, आप जिस क्लास में हैं। जैसे यहाँ पर आ रहा है fourth, fifth, six, seventh, eighth, twelfth, third, तो यहाँ पर जिस क्लास में आपको उस क्लास को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको यहाँ पे फादर नेम लिखना है। क्या करना, आपका आपका जो फादर नेम है, मदर नेम है, आपकी कॉन्टैक्ट नंबर, आपको मोबाइल नंबर लिखना है। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी देनी है। इसके बाद आप जिस कैटेगरी से आते हैं वो कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी है, कर लेनी है। जैसे यहाँ पर आ रहा है आपका OBC, ST, ST, other जो भी है। इसके बाद स्टूडेंट ग्रुप में आपको क्या करना है, यहाँ पर प्री जूनियर, सीनियर सेकेंडरी, आप जैसे टेंथ में हैं तो आप सीनियर करेंगे, ट्वेल्थ में है, इलेवंथ में है तो आप सीनियर सेकेंडरी करेंगे। इसके बाद यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। क्या करना है, स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका स्टेट है यहाँ से आप स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। इसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट जो है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। क्या करना है, यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट आपका जो भी हो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही सारी जानकारी फिल कर लेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। तो हम सबसे पहले अपनी सारी जानकारी फिल कर लेते हैं, इसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो जैसे ही आप सारी डिटेल्स भर लेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा, देखिए दूसरा फॉर्म खुल के आ जाएगा अदर इन्फॉर्मेशन में। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर की जो आपके नंबर हैं, परसेंटेज हैं, वो लिख देने हैं। प्लीज़ यानी कि मेल ऑफ मेल है या फीमेल वो कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस लिखना है, जो भी आपका एड्रेस है। इसके बाद स्कूल नेम लिखना है, जो भी आपका स्कूल का नाम है। इसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड लिखना है, आपका जो भी पिन कोड है। इसके बाद कैंडिडेट की इमेज क्या करनी है, आपकी जो फोटो है, आपकी एक फ़ोटो यहाँ पर लगेगी, तो चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपकी गैलरी से आपको एक जो है फाइल यहाँ पर चूज़ कर लेनी है। तो यहाँ पर हम पिन कोड वगैरह फाइल वगैरह चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट का आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं।
जैसे ही आप सारी डिटेल्स भर के इसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, मैं घोषणा करता हूँ कि मेरे द्वारा नियम पुस्तिका में दी गई समझ जानकारी शर्तें भले भांति पढ़वा समझ ली गई हैं। इसको आपको टिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सेव एंड पेपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे ही सेव एंड पेपर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप सेव एंड पेपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह ऊपर आपको सब कुछ दिख जाएगा, जो आपने फ़ोटो लगाई, डिस्ट्रिक्ट वगैरह। यहाँ पर मैं आपको नहीं दिखाऊंगा, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, इसलिए यहाँ पर आपको पूरी रजिस्ट्रेशन नंबर आपको ऊपर दिख जाएगा, उसको आपको नोट करके रख लेना या फिर इसका स्क्रीनशॉट खींच लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको करना है पे नाउ पर बटन, यानी कि अपनी फीस पेड करनी है। तो जैसे ही आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे, थोड़ी देर आपको वेट करना है। इसके बाद यहाँ से आपका जो नाम वगैरह है यहाँ पर जो है लिख के आ जाएगा। इस प्रकार यहाँ पर आपको यहाँ पर क्या करना है, अपना कार्ड से भी कर सकते हैं, net banking, wallet, UPI, rewards आप किसी से भी कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं। यूपीआई चूज़ करें, कोड क्यूआर से कर सकते हैं या फिर आप यूपीआई आईडी के थ्रू कर सकते हैं। यहाँ से आप लोग पेमेंट कर देंगे, पेमेंट के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद आपको कुछ भी करना नहीं है। तो इस प्रकार आप लोग जो है इस प्रकार आप लोग जो है PSY में अपना जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पूरी जानकारी हमने आपको दे दी है। अगर आपका फिर भी कोई फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप चैनल में कमेंट कर सकते हैं। साथ में अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, WhatsApp ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना ना भूलिएगा, जिससे आपकी इंपॉर्टेंट अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।